शनीवार का दिन है जिस दिन आपन इस दरीतरता से मिलने के लिए पीपल के पेड़ के नीचे आए हैं हिंदो धर्म में ये दिन पीपल के ब्रक्ष के लिए पूजनी होगा जो भी शनीवार के दिन पीपल के ब्रक्ष की पूजन करेगा रूद चड़ाएगा या मिश्ठान का भोग लगाएगा लच्छमी और नरैन उसके घर में प्रवेश कर जाएगा लच्छमी और नरैन उसके घर में प्रवेश कर जाएगा पुरान की कथा कह रही है कि दुनिया के सारे तीरत नहीं जा सकते प्रत्री के सारी नदियों में इसनान नहीं कर सकते पवीत्र नदियों में आप इसनान नहीं कर सकते या किसी भी तीरत में जाकर एक रात्री भी विश्राम नहीं कर सकते या हमने जिन्दगी में कोई दान करा ना करा कोई पुन करा ना करा कोई सत्कर्म करा ना करा, कोई शास्त्र पढ़ा, ना पढ़ा, कोई शास्त्र सुना, ना सुना, उसके बाद भी श्यू महापुराण की कथा करती है कि एक दिन में अगर मात्र एक बार भी आप शंकर के शिवाले में प्रवेश कर गए या मंदिर में प्रवेश कर गए तो सार जान का पुन्य, जान का पुन्य प्राप्त हो जाता है। एवल शिव तत्व को प्राप्त कर ले ले। शुमाहा पुरान की कथा कह रही है कि घर में जो दिया होता है वो दीपक भी तुछ साजान नहीं होता है। मेरी जीजियों, मेरी जीजाओं, मेरी बेटियों, बेटाओं, कभी, कभी मुका लगे। शंकरभगवान के शिवलिन के पास में आप देखे हैं। अब पूजन करते हैं। तभी मुका लगे। और आप पूजन करने के लिए गए। और आपको शंकरभगवान के शिवलिन के आस में या शंकरभगवान के शिवलिन के ऊपर कनेर का घर पीला फूल देखा है ना लोगे। और बोलो तो जमदेखें। देखाए। तभी पीला फूल शिवलिन के आस पास में या शंकरभगवान के ऊपर कहीं रखा हुआ भी दिखे जाए। मिशम प्रिष्थितियों बहुत हिम्मतना हारते हों। तभी धरवान अके लेने एकान के आप पहुंचें उनके पूजन के लिए। जाहे वो जलाधारी पर रखाओ। जाहे वो शिवलिंग के पास में रखाओ। उस उस गनेर के पुष्थों को अगर आप पांच जगा मैं सुपर शकर आकर अपने हिल्दाइक के बात पेकर वापिस महादेओ को समद्भित कर देते हों। तोगी मेरा महादेओ तुमारे द पहला गणेजी गणेजी का जिस्थान होता है दूसरा शडानंद कार्थी तीसरा अशुक्त सुंदरी वाला चौथा जलाधारी जो उपर से बूंद बूंद जलनी के गिदा रखी रही है। जया, विशहरा, शामलीबावी, दौतली, देव, शंकर जी की पाँच बेटने होता है। और पाच्छे नंबर का है शंकर भगवानक के जो ऐसे बढ़नन किया जाए तृषूल के तीन भाग होता है। करें दर्शना तो बने। यह से सामने तृषूल लगा है। इस तृषूल के ऊपर देखेंगे तो तीन भाग भी करें। सामने तृषूल का जो तीन भाग होता है। जहाu मिलता ह। पंचम इस्थान। यहां पर इसपरश कराकर श्रीशिवाय नमस्तु जाएम करकर बाबस अपने मन 흉बात करे कर समर्भत कर देता। हम् थीन महीन भी नहीं काहेंगे, हम तो काहेंगे, अगर ज्याता तुक है तीन दिन इमतिजार करना मेरो बाबा इस तुक को में यहां तक सास्तर घ religions को बहुत तेर कुखा आगया, बहुत तेर प॑क kinda करना है वाह तुका है, वाहे तुक बणा क्टा कंथा है जर्बेश अमना प्रसिशना करते कि को चैने करते हैं वरकुरस्त कर दिए को समें किता बाइडियात पाणी की पानीं में जो किया दिए अब दिद आज़ा जाता है जो सांविश्ड को दिएन चैने की बाइडिया , बन्स मिनत ही है काश्मीर प्रदीश का इक ठख देवरत बेल पत्री के नीचे बेठतर आपका मन्तर जाप प्रता मैं आपको जगाना नहीं चाहती है और बेलपत्री के ब्रक्ष के नीचे लच्मी जारू लगाती है इसे लिए देव्रत एक बार पंचाप्छर मंतर बोलता है तो वो तेटिस करोड़ बार गिना जाता है एसा बिलपत्री का ब्रक्ष होता है बिलपत्री के ब्रक्ष के नीचे एक बार अगर भगवान का नाम लिया जाता है तो वो 33 करोड़ बार, 33 कवटी बार गिना जाता, एक मंत्र केवल, नमस्षिवाए, ओम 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 नमस्षिवाए, पूजान वाले दुकान पे बोलना कि पूजा का थी चाहिए तो वह पूजा इस ने वाला वी तक्षच तूरता उसमें पूजा का ही दिया तो इन्हें पूजा वह एक गी किते का तो प्यासी रुपे का तुजा अधा किलो तो कि पूजा का है आरब की भूमी पर इस किसी के यहां पर भोजन नहीं किसी के यहां जमीन नहीं किसी के यहां दुकान नहीं कोई-पोई पूरी जिंदगी किराई के मकान में निकाल देता है नहीं मेरा एक निवेदन है इस कथा को चितने चत्रपती संभाजी नगर के शुरोथा बही बहन चुरवड कर रहे है उनसे निवेदन करूंगा आप हाथ का ठेला लगा रहे हो सबजी का ठेला लगा रहे हो फल का ठेला लगा रहे हो धक्के की जिंदगी जी रहे हो करवाजे पर बेठे हो कहीं न कहीं तुम दास भाव की जिंदगी जी रहे हो तकलीप में जिंदगी जी रहे हो बहुत दुख की जिन्दगी जी रहे हो बहुत अश्ट की जिन्दगी जी रहे हो उनसे केवल निवितन करूंगा तीन महीने दो जगा पर जल चड़ाना प्रारम कर दीजिये केवल तीन महीने एक संकर भगवान के शिविलिंग पर